आज की बुक है पढ़ाएँ तो ऐसे पढ़ाएँ, सुभाष जैन। आपका लगातार मार्गदर्शन के रूप में शिक्षक। शिक्षक के लिए पहली बात यह है कि कक्षा और स्कूल में बच्चे खुश रहें। कक्षा का वातावरण मुक्त और सुखद होना चाहिए। शिक्षक को तनाव रहित वातावरण में आराम से बच्चों के साथ कक्षा का कार्य करना चाहिए। हालाँकि अनुशासन बनाए रखना जरूरी होगा, मगर बच्चे शिक्षक से इतना नहीं डरे कि वे दुखी हो जाए। उन्हें कक्षा में ऐसा लगना चाहिए कि वे अपनी बात बेहिचक कह सकते हैं, अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं और प्रश्न पूछ सकते हैं। अगर शिक्षक छात्र की गलतियों को सहज रूप में बताता है तो वे बिना शर्मिंदगी उठाए गलतियों को सुधारते हैं। इस प्रकार घबराहट और भय के वातावरण की अपेक्षा जहाँ उनमें बोलने में डर लगे, बच्चे स्वतंत्र और विश्वासपूर्ण वातावरण में अधिक अच्छा सीखते हैं। इसके अलावा ऐसे वातावरण में वे तनाव रहित होने के कारण दूसरों के प्रति आक्रामकता महसूस नहीं करते। मुक्त और प्रमुदित वातावरण के व्यक्तित्व के स्वरूप विकास को आगे बढ़ाता है। अपने प्रति सौहार्दपूर्ण व्यवहार होने से वे दूसरों के साथ भी ऐसा ही व्यवहार करना सीखते हैं। दूसरी ओर यदि बच्चों को डराकर रखा जाता है तो वे अपने विचारों की अभिव्यक्ति के बजाय चुप रहना पसंद करते हैं। वैसी स्थिति में उन्हें सोचने के लिए प्रोत्साहन भी नहीं मिलता। डांट और दंड से बचने के लिए वे धोखा देना, दूसरों को दोष देना या अन्य कोई ऐसा ही अनुचित तरीका अपनाते हैं। डर और घबराहट के कारण उनके विकास में निखार आने के बजाय रुकावट पड़ती है। प्रत्येक बच्चे को स्वीकार करना। दूसरी महत्वपूर्ण बात जिसकी अपेक्षा शिक्षक से की जाती है, प्रत्येक बच्चे को स्वीकार करना। उसे देखना चाहिए कि प्रत्येक बच्चा एक व्यक्ति के रूप में मूल्यवान है और प्रत्येक बच्चा उसके लिए महत्व रखता है। ऐसे बच्चों को जो आज्ञाकारी, सुंदर और बुद्धिमान है, स्वीकार करना आसान होता है, किंतु कुछ बच्चों को पढ़ाना कठिन होता है। इसका कारण यह हो सकता है कि वे बहुत तेज ना हो या उनमें कोई ऐसी आदत हो जिस पर शिक्षक को झुंझलाहट होती हो या कोई अन्य बात हो जिससे शिक्षक नाखुश हों। किंतु इनमें से प्रत्येक को शिक्षक की अभिरुचि और स्वीकृति प्राप्त करने प्राप्त करने की आवश्यकता होती है। यदि शिक्षक द्वारा किसी बच्चे की उपेक्षा की जाती है तो उसकी कठिनाइयाँ और भी बढ़ जाती है। उदाहरण के लिए वह शिक्षक का ध्यान आकर्षित करने के लिए कक्षा में शरारत करता है या हतोत्साहित होकर गुमसुम रहने लगता है या कोई अन्य समस्यात्मक व्यवहार अपनाता है। शिक्षक को यह बात समझनी चाहिए कि यदि बच्चा तेज या सुंदर नहीं है तो इसमें बच्चे का कसूर नहीं है और न ही इसमें उसका कसूर है कि उसे शिष्टाचार सीखने का अवसर नहीं मिला।
इसके अतिरिक्त यदि बच्चे में कोई समस्यात्मक व्यवहार है तो उसका कारण कुछ दुखद अनुभव हो सकते हैं। कभी कभी शिक्षक किन्हीं बच्चों को अपने पूर्व ग्रह के कारण स्वीकार नहीं कर पाता। हो सकता है कि वे किसी ऐसे समुदाय से आते हों जिसे वह पसंद नहीं करता या ऐसे घरों से जो आर्थिक या और सांस्कृतिक दृष्टि से कमज़ोर और वंचित हो, जिसके कारण शिक्षक उनको तुच्छ समझता है। बच्चों को समझना। शिक्षक को अपने संरक्षण में प्रत्येक बच्चे को समझना चाहिए। समझने में वह बच्चे को स्वीकार कर सकेगा। इससे शिक्षक बच्चे की अन्य समस्याओं में मदद कर सकेगा। इस <coughs> इसलिए शिक्षक को अपनी देखरेख में सुपुर्द किए गए बच्चों को जानना चाहिए। यदि किसी बच्चे की कोई समस्या है तो महत्वपूर्ण बात है कि उसके कारणों का पता लगाना। बच्चों की कई ही समस्याएँ होती है और एक ही समस्या के पीछे विभिन्न कारण हो सकते हैं। उदाहरण के लिए विवेक, अर्जुन और रितु कक्षा में ध्यान नहीं देते। जाँच करने से पता लगा कि विवेक इसलिए ध्यान नहीं देता क्योंकि वह बहुत बुद्धिमान है और कक्षा के काम से वह ऊब महसूस करता है। अर्जुन धीमी गति से सीखने वाला है और वह समझ नहीं पाता है कि कक्षा में क्या हो रहा है और रितु इसलिए ध्यान नहीं देती क्योंकि वह दुखी रहती है। कठिनाई इस बात से पैदा होती है कि कक्षा में 40-50 बच्चे हो सकते हैं और प्रत्येक बच्चे एक दूसरे से भिन्न होते हैं। प्रत्येक को जानना आसान नहीं है। इसके लिए विशेष प्रयास करना होगा। शिक्षक एक समय में सभी बच्चों का अध्ययन नहीं कर सकता। वह कुछ का चयन कर सकता है जिन पर वह कुछ दिनों तक विशेष ध्यान दे। वह ऐसे बच्चों से प्रारंभ कर सकता है जिनमें कोई समस्या दिखाई देती हो, किंतु प्रत्येक बच्चे को कभी न कभी शिक्षक का ध्यान मिलना चाहिए, क्योंकि कुछ बच्चे बच्चों में ऐसी समस्याएँ भी हो सकती है जो बाहरी तौर पर प्रकट नहीं हो रही हो। क्या अध्ययन करें? शिक्षक को बच्चे के व्यवहार और परिस्थितियों के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन करना चाहिए। उसे देखना चाहिए कि बच्चा खुश या दुखी है, कक्षा में ध्यान दे रहा है अथवा नहीं, और क्या उसकी स्वास्थ्य की समस्या है। उसे पता लगाना चाहिए कि बच्चे के अन्य बच्चों के साथ किस प्रकार के संबंध हैं और उसके घर की परिस्थितियाँ कैसी है। बच्चे का अध्ययन किस प्रकार करें? बच्चे के बारे में आवश्यक जानकारी प्राप्त करने के लिए शिक्षक को सभी स्रोतों का जहाँ तक संभव हो उपयोग करना चाहिए। उसमें अवलोकन, स्कूल के अभिलेखों का अध्ययन, निदानात्मक परीक्षण, माता पिता और शिक्षकों के साथ परामर्श और स्वयं बच्चे से बातचीत करना सम्मिलित है। कभी कभी कक्षा के अन्य बच्चों से जानकारी प्राप्त करना उपयोगी होता है। अवलोकन।
शिक्षक को बच्चे का कक्षा में अवलोकन करना चाहिए और उसे ऐसे अवसर भी ढूँढने चाहिए जब बच्चे का अवलोकन कक्षा के बाहर किया जा सके। उसे देखना चाहिए कि वह कैसे कार्य कर रहा है, क्या वह खुश दिखाई देता है या उदास, क्या वह कक्षा में ध्यान दे रहा है, उसका स्वास्थ्य कैसा है, कक्षा में और कक्षा के बाहर वह दूसरों से कैसा व्यवहार करता है और दूसरे उसके साथ कैसे पेश आते हैं। शिक्षक बच्चे की कॉपी लेकर देख सकता है कि क्या वह लापरवाही से कार्य करता है या वह अपने कार्य में रुचि ले रहा है। कॉपियों को देखकर यह भी पता लगेगा कि क्या पढ़ाई संबंधी उसकी कोई विशेष समस्या है, जैसे किसी प्रकार की गलती जिन्हें वह बार बार कर रहा हो। अभिलेखों का अध्ययन। अभिलेखों से शिक्षक को पता चल सकता है कि क्या कभी वह लंबे समय के लिए अनुपस्थित रहा। यदि स्कूल में स्वास्थ्य के रिकॉर्ड रखे जाते हैं तो उनसे स्वस्थ, स्वास्थ्य के बारे में पता लगेगा। प्रदर्शन के रिकॉर्ड से न केवल पता लगेगा कि अभी बच्चा किस प्रकार का कार्य कर रहा है, बल्कि पूर्व में उन, उसने कैसा कार्य किया है। शिक्षकों से परामर्श। अन्य शिक्षकों से महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सकती है। उनसे पता लग सकता है कि बच्चा कक्षा में खेल के समय आदि परिस्थितियों में कैसा व्यवहार करता है। उस शिक्षक से जो कक्षा को पिछले वर्ष पढ़ाता था, यह पता लगाया जा सकता है कि क्या बच्चे के व्यवहार में कोई परिवर्तन आया है। बच्चों से बातचीत। अगर शिक्षक और बच्चे के बीच एक दूसरे पर भरोसा और विश्वास का संबंध है तो सहानुभूतिपूर्वक बात करके शिक्षक पता लगा सकता है कि बच्चे की क्या कठिनाइयाँ हैं। अन्य बच्चों से पूछताछ। कभी कभी अन्य बच्चों से महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त हो सकती है, किंतु यह काम सावधानी पूर्वक करना होगा। बच्चों को किसी भी हालत में ऐसा नहीं लगना चाहिए कि शिक्षक को अमुक बच्चा सकारात्मक लग रहा है। बच्चों से जानकारी प्राप्त करने की एक विधि सोशियोमेट्री है। इस विधि द्वारा शिक्षक इस बात का पता लगा सकता है कि कौन से बच्चे अन्य बच्चों द्वारा स्वीकार किए जाते हैं और किन बच्चों की उपेक्षा होती है। अगर सोशियोमेट्री से प, उसे पता लगता है कि अमुक बच्चे को अन्य बच्चे पसंद नहीं कर रहे तो बच, शिक्षक बच्चों से पूछ सकता है कि वे उसे अपने साथ खेल में क्यों नहीं शामिल कर रहे। मगर ऐसा करने में इस बात की सावधानी बरतनी चाहिए कि बच्चों को ऐसा नहीं लगे कि किसी विशेष बच्चे के बारे में जानकारी प्राप्त करने का प्रयास किया जा रहा है, बल्कि वे समझें कि बच्चों के व्यवहार के बारे में शिक्षक जानना चाह रहा है। माता पिता से परामर्श। माता पिता घर की परिस्थितियों और आपसी संबंधों के बारे में मूल्यवान जानकारी दे सकते हैं। शिक्षक को मैत्रीपूर्ण ढंग से उनसे संपर्क करना चाहिए। उसे यह स्पष्ट करना चाहिए कि वह कोई शिकायत नहीं कर रहा है और उसकी मंशा केवल बच्चे की मदद करने की है। कुछ माता पिता ऐसे होंगे जिनकी शिक्षा बहुत कम या नहीं के बराबर हो, किंतु शिक्षक को उनके साथ समानता का व्यवहार करना चाहिए।
शिक्षक को माता पिता को इस बात से आश्वस्त करना चाहिए कि जो भी जानकारी वे देंगे उसे गोपनीय रखा जाएगा और इस मामले में उसे अपना वचन बिना भूले निभाना चाहिए। निदानात्मक परीक्षण। कभी कभी जब बच्चों को पढ़ाई में कठिनाई हो रही है, उस समय <coughs> निदानात्मक परीक्षण निदानात्मक परीक्षण देने में मदद मिलती है। निदानात्मक परीक्षण यह पता लगाने के लिए बनाया जाता है कि पाठ्यक्रम में बच्चे को किस प्रकार की कठिनाइयाँ हो रही है। उदाहरण के लिए, यदि बच्चा भिन्न के जोड़ या घटाव नहीं कर पाता तो उसके पीछे कई कारण हो सकते हैं, जैसे उसे पहाड़े याद नहीं हुए हैं या वह भिन्न जोड़ और घटाने की विधि को समझ नहीं पाया है। शिक्षक प्रत्येक प्रक्रिया का अलग अलग परीक्षण करने के लिए छोटे छोटे प्रश्न बनाकर बच्चे को कहाँ समस्या हो रही है, इसका पता लगा सकता है। इस प्रकार वह अन्य विषयों में भी छात्रों की कठिनाइयों का पता लगा सकता है। छात्र समूहों के साथ कार्य करना। सभी समस्याओं को व्यक्तिगत रूप से सुलझाना आवश्यक नहीं है। अक्सर तीन या चार बच्चों को की एक जैसी समस्या होती है और उनके समूह में शिक्षक उसका निराकरण कर सकता है। ऐसे कुछ समूहों का विवरण नीचे दिया जा रहा है। प्रभावशाली। कुछ बच्चों में विशिष्ट क्षमता और प्रतिभा होती है। उनकी रुचियाँ और योग्यता से संबंधित कार्य और सामग्री उनको उपलब्ध करनी चाहिए। उन्हें अन्य छात्रों की मदद करने के लिए कहा जा सकता है। वे सहायक सामग्री तैयार करने में शिक्षक की मदद कर सकते हैं। धीमी गति से सीखने वाले छात्र। कुछ बच्चों को कक्षा का कार्य अत्यंत कठिन लगता है। उनके लिए यह बहुत दुष्कर होता है कि जो कुछ शिक्षक पढ़ा रहा है, उसे बिना समझे और अपेक्षित कार्य न कर पाने पर भी वे कक्षा में बैठे रहे। जब कक्षा लिखित कार्य कर रही हो, उस समय शिक्षक धीमी गति से सीखने वाले छात्रों की ओर ध्यान दे सकता है और उनकी कठिनाइयों को समझाकर दूर कर सकता है। शिक्षक उन्हें उनकी योग्यता के अनुरूप कार्य दे सकता है, जिससे उन्हें सफलता का अनुभव हो सके। धीरे धीरे वे अधिक कठिन कार्य की ओर बढ़ सकते हैं। उनमें से कुछ ऐसे हो सकते हैं जिनको यह स्वीकार करना कठिन हो कि उनमें सीमित योग्यता है, किंतु सफलता का अनुभव और यह महसूस करना कि शिक्षक उनको भी उतना ही महत्वपूर्ण समझता है जितना तेज बच्चों को, उन्हें अपनी कमजोरियों का सामना करने में मदद करेगा। पहली सीढ़ी के शिक्षार्थी। पहली सीढ़ी के शिक्षार्थियों को शिक्षक की को विशेष प्रोत्साहन और मदद देनी चाहिए। उसे उनकी कठिनाइयों को दूर करने का प्रयास करना चाहिए। कभी कभी शिक्षक को उनसे अलग से मिलना चाहिए, जिससे वे सुनिश्चित कर सकें कि उन्हें कक्षा की पढ़ाई समझ में आ रही है। वह यह व्यवस्था कर सकता है कि ये बच्चे अपना होमवर्क स्कूल में जाने के पहले पूरा कर ले, क्योंकि घर में न तो कोई उनकी मदद करने वाला होगा और न पढ़ने के लिए आवश्यक सुविधा का, सुविधाओं का अभाव हो सकता है।
ऐसे छात्र जिन्हें मदद की आवश्यकता है। कुछ ऐसे छात्र होते हैं जो कक्षा में अन्य छात्रों के साथ साथ नहीं चल पाते, क्योंकि विषय ज्ञान की बातों वे नहीं सीख होते। किसी बच्चे ने पढ़ना ठीक से नहीं सीखा, दूसरे ने अंक गणित का कोई कार्य नहीं सीखा, जिसके कारण आगे की पढ़ाई उसके लिए कठिन हो गई है। शिक्षक को समस्याओं का पता लगाना होगा और समाधान के लिए समय की व्यवस्था करनी होगी। बच्चों का एक दल पढ़ने का अभ्यास कर सकता है, एक दूसरे दल में शिक्षक उनकी गणित की समस्याओं को समझा सकता है, तीसरे दल में वह छात्रों की भाषा की कठिनाइयों को दूर कर सकता है और इसी प्रकार अन्य दल भी बनाकर कार्य कर सकता है। अल्पार्जक। ऐसे बच्चे ऐसे कई बच्चे होते हैं जो जिस प्रकार का कार्य कर रहे हैं उससे अच्छा कर सकते हैं। उनमें तेज औसत <coughs> और धीमी गति से सीखने वाले बच्चे हो सकते हैं, जो कुछ भी उनकी क्षमताओं, क्षमताएँ हैं, वे उनका पूरा प्रयोग नहीं कर पाते। अक्सर बच्चों में आत्मविश्वास की कमी रहती है। उन्हें अपने प्रयासों पर विशेष प्रोत्साहन की ज़रूरत रहती है। बच्चों के अल्पार्जक होने के अन्य कारण भी हो सकते हैं। कुछ को मदद की ज़रूरत होती है, कुछ बच्चे चिंताग्रस्त हो सकते हैं, जिसके कारण वे अपने ध्यान को एकाग्र नहीं कर पाते हैं। इसलिए प्रभावशाली ढंग से मदद करने के लिए पहले ऐसे प्रत्येक छात्र का अध्ययन करके उसे समझना होगा। नए भर्ती होने वाले छात्र। प्रत्येक वर्ष कुछ नए छात्र स्कूल में भर्ती होते हैं। अधिकतर ये छोटे बच्चे होते हैं जो प्रारंभ की कक्षाओं में भर्ती होते हैं। स्कूल की प्रत्येक बात उनके लिए नई होती है। उनमें से अधिकांश के लिए अपनी माँ से इतने समय के लिए अलग होने का पहला अनुभव होता है। शिक्षक को ऐसे बच्चों की मदद करनी चाहिए जिससे वे अपने आप को सुरक्षित महसूस कर सके। उसे यह समझना चाहिए कि स्कूल आना बच्चे के लिए एक प्रमुख घटना है। उसे बच्चों की भावनात्मक प्रतिक्रिया के प्रति सहनशील और जो बच्चे घर जाने के लिए रोते हैं उनके प्रति सहानुभूतिशील होना चाहिए। छोटी कक्षाओं के अलावा अन्य कक्षाओं में भी नए बच्चे भर्ती हो सकते हैं। हो सकता है कि पिता के तबादले के कारण उन्हें नए स्कूल में प्रवेश लेना पड़ रहा हो। इन बच्चों को स्कूल का नियम बताना चाहिए। यह भी देखना चाहिए कि वे सभी विषयों में स्कूल के स्तर के अनुरूप हैं या नहीं, अन्यथा उस इसके लिए उपचारी कार्यक्रम का प्रबंध करना चाहिए। जो छात्र एक राज्य से दूसरे राज्य में आए हैं उन्हें भाषा सीखने में सहायता की आवश्यकता हो सकती है। कुछ के लिए सांस्कृतिक अनुकूलन की समस्या हो सकती है। कुछ को मित्र बनाने में कठिनाई हो सकती है। शिक्षक ऐसे बच्चों से सामूहिक या व्यक्तिगत रूप से मिल सकता है और उनको आवश्यक सहायता दे सकता है।
एक समूह के रूप में कक्षा के साथ कार्य करना। अधिकतर शिक्षक एक समूह के रूप में कक्षा के साथ कार्य करता है। हालाँकि वह बच्चों पर व्यक्तिगत रूप से ध्यान देता है, फिर भी समग्र रूप से कक्षा के रुख की ओर ध्यान देना चाहिए और शिक्षण के साथ साथ कक्षा की आवश्यकताओं के अनुसार बच्चों का मार्गदर्शन करना चाहिए। इसके लिए शिक्षक को देखना चाहिए कि क्या बच्चों का व्यवहार और कार्य ऐसा है जिसकी अपेक्षा उस आयु में की जा सकती है। उससे उसे पता चलता है कि वे कुछ बातों में अच्छे हैं, किंतु अन्य में कमज़ोर हैं। उदाहरण के लिए उसे पता चलता है कि बच्चों की लिखावट में सुधार की आवश्यकता है। इस प्रकार की कई संभावित कमजोरियाँ हैं, जिनमें से सामान्यतः एक या दो किसी कक्षा में मिलेगी। इनमें से कुछ कठिनाइयों का पता लगाने के लिए पूरी कक्षा को निदानात्मक परीक्षण दिया जा सकता है। इससे पता लगाया जा सकता है कि अधिकतर बच्चों की क्या कमजोरियाँ हैं और उन्हें क्या आता है। हो सकता है शिक्षक कक्षा का व्यवहार से शिष्ट पाए या उन्हें उचित शिष्टाचार और बात करने का ढंग सीखने में मदद चाहिए। वे स्कूल के फर्नीचर का सजगता पूर्वक उपयोग करते हैं या तोड़ फोड़ करते हैं। उन्हें यह भी सीखने की आवश्यकता हो सकती है कि वे किस प्रकार शालीनता से उठे बैठें। उसे देखना चाहिए कि कक्षा में कितने गुट हैं, गुट के नेता कौन कौन और कौन ऐसे बच्चे हैं जो किसी भी गुट में शामिल नहीं किए गए हैं। उन्हें देखना चाहिए कि विभिन्न गुटों के बीच प्रतियोगिता के कारण कोई समस्या तो उत्पन्न नहीं हो रही। कक्षा पर ध्यान देने से शिक्षक को पता लगेगा कि किस प्रकार के मार्गदर्शन कार्यक्रम की सबसे अधिक आवश्यकता है। शैक्षिक कार्यक्रम में वह उपचार कार्य ऐसे प्रकरणों में ले सकता है जिनमें बच्चों के सीखने में कहीं ना कहीं कसर रह गई है। अपने स्वयं के व्यवहार के उदाहरण के द्वारा और सौम्य निर्देशन द्वारा वह उन्हें अच्छे आचार विचार सिखा सकता है। उसे देखना चाहिए कि छात्रों के बीच गुटबंदी को अधिक बढ़ावा न मिल सके। उसे यह भी देखना चाहिए कि बच्चा किसी न किसी गुट द्वारा स्वीकार किया जाता है या नहीं। सकारात्मक मार्गदर्शन। मार्गदर्शन केवल समस्याओं के उपचार के लिए नहीं होता, बच्चों के सर्वांगीण और निरंतर स्वस्थ विकास से भी इसका संबंध है। शिक्षक को अधिक परिपक्वता प्राप्त करने में बच्चों की मदद करनी चाहिए। उसे विभिन्न समस्याओं पर उनसे विचार विमर्श करने, चिंतन करने में उनकी मदद करनी चाहिए। वह उचित परामर्श देकर उन्हें दूसरों के प्रति संवेदनशील बना सकता है। ज़िम्मेदारी लेने और आत्मविश्वास विकसित करने के अवसर शिक्षक द्वारा प्रदान किए जाने चाहिए। शिक्षक को बच्चों में दूसरों के प्रति सकारात्मक अभिवृत्तियों को विकसित करने में मदद करनी चाहिए। विशेष रूप से ऐसे बच्चों के प्रति जो शारीरिक रूप से अक्षम हैं, जो धीमी गति से सीखते हैं। ये बातें शिक्षक तभी सिखा सकता है जब वह अपने स्वयं के व्यवहार में एक अच्छा उदाहरण प्रस्तुत कर सके।
अगले पार्ट में हम लोग छात्रों के अध्ययन की विधियों पे चर्चा करेंगे। छात्रों के अध्ययन की विधियाँ। शिक्षक द्वारा बच्चों को मिलने वाली शिक्षा का अध्ययन वैज्ञानिक प्रणाली पर आधारित होना चाहिए। इसके मुख्य अवयव नीचे दिए गए हैं। समस्या का बोध। शिक्षक को इस बात का आभास होना चाहिए कि अध्ययन में क्या-क्या समस्याएँ हैं या कोई विशिष्ट समस्या है जिसके समाधान की आवश्यकता है। समस्या की पहचान। उस समस्या का मुख्य बिंदुओं में विश्लेषण करें। समस्या समूह की हो सकती है या किसी छात्र विशेष की। जानकारी, तथ्यों का संकलन। समस्याओं का स्वरूप जानने के बाद शिक्षक को विभिन्न स्रोतों से उसके बारे में जानकारी एकत्रित करनी चाहिए। यह जानकारी बच्चों की पारिवारिक पृष्ठभूमि, उसके सामाजिक परिवेश और खेल के साथियों की, उसके माता-पिता, भाई-बहन, मित्रों के स्वभाव और अभिवृत्तियों की, उसके शैक्षिक उपलब्धि और विद्यालय में आचरण से संबंधित हो सकती है। यदि समस्या किसी समूह की है तो शिक्षक को देखना होगा कि समूह में किस प्रकार से के आपसी संबंध हैं, समूह की रुचियां, अभिप्रेरणा क्या है और साथ ही साथ सदस्यों के बारे में व्यक्तिगत जानकारी प्राप्त करनी होगी। जानकारी एकत्रित करने का उपयुक्त तरीका समस्या के स्वरूप का निर्भर करेगा। जानकारी को संगठित करना। विभिन्न स्रोतों से एकत्रित की हुई जानकारी को संगठित करना होगा, जिससे छात्र या समूह के बारे में एक अर्थपूर्ण पूर्ण प्रारूप प्रस्तुत हो सके। शिक्षक इसका उपयोग छात्र या समूह के हित में कर सकता है। इस प्रकार छात्र को अपनी समस्या समझा समझने और हल करने में मदद की जा सकती है। समूह को रचनात्मक क्रियाकलापों की ओर निर्दिष्ट किया जा सकता है। बाल अध्ययन की कुछ विधियाँ वयस्कों के अध्ययन में भी लागू की जा सकती है, क्योंकि बाल व्यवहार वयस्कों के व्यवहार से मूलभूत रूप से भिन्न नहीं है। छोटे बच्चे और वयस्कों के व्यवहार में अंतर मात्रा और विभिन्न पहलुओं को महत्व देने में है, किंतु कुछ विधियों का प्रयोग जो विद्यालय की परिस्थितियों में प्रयुक्त होती है, विद्यालय के बाहर उपयोग करना कठिन होगा। छात्रों के अध्ययन करने की कई विधियाँ हैं। यहाँ विवेचन के लिए उनको चुना गया है, जिनका उपयोग विद्यालय में सरलता से किया जा सकता है। पहला, नियमित अवलोकन। दूसरा, प्रयोग। तीसरा, साक्षात्कार। चौथा, खेल साक्षात्कार। पांचवा, व्यक्तिगत अध्ययन विधि। छठा, जीवनी विधि। सातवां, समझा समझाय मिति। इन विधियों का प्रारंभिक विवेचन नीचे दिया जा रहा है। इनका उपयोग करने से पहले शिक्षक को उनका गहन अध्ययन गहन अध्ययन करना चाहिए। इससे प्रशिक्षित व्यक्ति के मार्गदर्शन की आवश्यकता पड़ सकती है। नियमित अवलोकन। नियमित अवलोकन के लिए सावधानी और पूर्व निर्मित योजना की आवश्यकता होती है। यह छात्र और उसके आचरण का केवल आकस्मिक और निश्चेष्ट अवबोधन नहीं है। अवलोकन को वस्तुनिष्ठ बनाने और निजी पूर्वाग्रह से मुक्त रहने के लिए सक्रिय प्रयास करना होगा। यह विधि छात्र के व्यवहार का अध्ययन करने के लिए अभिलिखित करने का एक व्यवस्थित ढंग है। हम सब बच्चों के संपर्क में आते हैं और उनका अवलोकन अनौपचारिक तथा आकस्मिक ढंग से करते हैं। हम देखते हैं कि बच्चों का एक समूह मैत्रीपूर्ण वातावरण में खेल रहा है। एकाक <coughs> एकाक पिंकी रुष्ट हो जाती है और लड़ने लगती है। प्रेक्षक प्रथम दृष्टया कहेगा कि पिंकी लड़ती है। यह कथन गलत हो सकता है और इसे स्वीकार करना आवश्यक नहीं है, क्योंकि यह एक थोथे अवलोकन पर आधारित है। पिंकी को विभिन्न परिस्थितियों में अवलोकन करने के बाद ही ऐसा निश्चय कथन तर्कसंगत होगा कि पिंकी झगड़ालू है। इन अवलोकनों के बाद यह भी निष्कर्ष निकल सकता है कि पिंकी कभी कभार ही लड़ती है, इसलिए एक दो अवलोकन के आधार पर कोई निर्णय करना न तो वांछनीय है न ही उचित। बच्चों का यह अवलोकन वैज्ञानिक, सुविचारित, सुनियोजित और विधिवत होना चाहिए। जिस शिक्षक से अपेक्षा की जाती है कि वह बालक का अवलोकन करेगा, उसके मन में यह स्पष्ट होना चाहिए कि अवलोकन का आशय क्या है, अर्थात वह किसी बच्चे या बच्चों के समूह का अवलोकन क्यों करना चाहता है, कौन से कारक या व्यवहार के विभिन्न रूपों का वह अवलोकन करेगा। इसी प्रकार अभिलेख का प्रारूप उसके स्वयं के विचारों और इच्छाओं पर आधारित न होकर ऐसा हो जिसमें घटनाओं घटनाएँ जैसी घटित होती है वैसी ही लिपिबद्ध की जा सके। <coughs> शिक्षक को पहले से केवल अध्ययन की जाने वाली बातों की को ही निश्चय नहीं करना है, बल्कि नियमित ढंग से बालक का एक समय विधि के दौरान अवलोकन करना है। किसी निष्कर्ष पर पहुँचने के पहले बहुत से अवलोकन करने होंगे। शिक्षक को इस बात की सुविधा है कि वह विभिन्न परिस्थितियों में, जैसे कक्षा में, खेल के मैदान पर और पाठ्येतर कार्यक्रमों में बच्चों का अवलोकन कर सकता है, परंतु बच्चों को इस बात का एहसास नहीं होना चाहिए कि कोई उसका अवलोकन कर रहा है। शिक्षक को अपने पूर्वाग्रहों के प्रति सचेत रहना चाहिए। कभी कभी शिक्षक का पूर्वाग्रह किसी छात्र के पक्ष में या किसी के विरुद्ध या किसी विशेष प्रकार के व्यवहार के प्रति हो सकता है। इसका प्रभाव उसके अवलोकन पर नहीं पड़ना चाहिए। बच्चा जो कुछ कर रहा है उसे तटस्थ रखकर देखना चाहिए। अवलोकन के आलेखन से पहले एक प्रारूप तैयार कर लेना आवश्यक है। प्रारूप में शिक्षक यह देख सकेगा कि क्या सभी महत्वपूर्ण पक्षों का अवलोकन कर लिया गया है और अमुक व्यवहार कितनी बार घटित हुआ है। इससे अवलोकन को वस्तुनिष्ठ बनाने में भी मदद मिलेगी। अवलोकन का प्रारूप उसके उद्देश्य और उन सभी मुख्य बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए तैयार करना चाहिए जिसके बारे में जानकारी चाहिए। इस कार्य में अन्य अध्यापकों, परामर्शदाताओं, मनोवैज्ञानिक और निर्देश एजेंसियों की सहायता ली जा सकती है। छात्रों का यह अवलोकन उनको समझने और संभालने में शिक्षक की मदद करेगा। वह बच्चे के बेहतर निष्पादन, तालमेल और स्वस्थ मानसिकता के विकास में निर्देशन दे सकेगा और आवश्यक मदद कर सकेगा। अवलोकन से सामान्य व्यवहार की प्रवृत्ति के बारे में हमारा ज्ञान बढ़ता है। उदाहरण के लिए अवलोकन द्वारा हमें पता लगता है कि दो या तीन वर्ष की आयु के बच्चे अपने आप खेलना पसंद करते हैं, किंतु साथ ही साथ यह भी चाहते हैं कि उनके पास अन्य बच्चे खेल रहे हों। जैसे जैसे वे बड़े होते हैं, वे एक दूसरे के साथ खेलते हैं। प्राथमिक शाला के बच्चे सामूहिक और स्पर्धात्मक खेल पसंद करते हैं। प्रयोग। अवलोकन के दौरान हम बच्चों को सहज परिस्थितियों में देखते हैं। प्रयोग में हम उन्हें पूर्व निर्धारित परिस्थितियों में देखते हैं। प्रायोगिक विधि नियंत्रित परिस्थितियों में नियमित ढंग से अवलोकन ही है। मनोविज्ञान जानने वाला शिक्षक समान प्रयोग कर सकता है। उसके लिए वह कक्षा को दो दलों में विभक्त करता है। दोनों दलों में कुशाग्र, औसत और धीमी गति से सीखने वाले छात्रों की संख्या करीब करीब बराबर रहनी चाहिए। शिक्षक दोनों दलों को पढ़ाने की अलग अलग विधियाँ अपना सकता है। जैसे एक दल को विज्ञान वर्णनात्मक ढंग से पढ़ाया जाए, जबकि दूसरे दल को वर्णन के साथ अवलोकन और सक्रिय विधि द्वारा पढ़ाया जाए। दोनों दलों की उपलब्धि की तुलना करके शिक्षक पता लगा सकता है कि एक विधि दूसरे से कितनी अधिक लाभप्रद है और क्या दोनों विधियों से प्राप्त परिणामों में सार्थक अंतर है। यदि यह परिणाम निकलता है कि सामान्य वर्णन के मुकाबले अवलोकन और सक्रिय विधि के अपनाने से दल की उपलब्धि अधिक होती है तो शिक्षक अपनी विज्ञान शिक्षण विधि में परिवर्तन ला सकता है। अमुक शिक्षक यह जानना चाहता है कि सामाजिक अध्ययन के छात्रों को यातायात प्रशिक्षण केंद्र पर भ्रमण के लिए ले जा जाए तो इसका प्रभाव क्या होगा। इस प्रयोग में शिक्षक को यह सावधानी बरतनी होगी कि भ्रमण के दौरान जो ज्ञान बच्चे प्रदर्शित करते हैं वह वर्तमान अनुभव को छोड़कर पूर्व के अध्ययन या अनुभव पर आधारित तो नहीं है। प्रयोग के लिए शिक्षक को कक्षा को दलों में विभक्त करना पड़ता है। दोनों दलों में छात्रों की योग्यता और सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि करीब करीब समान होना चाहिए। एक दल को प्रायोगिक दल कहेंगे जो केंद्र को केंद्र को देखने जाएगा, जबकि दूसरे दल को नियंत्रण दल कहेंगे जो केंद्र नहीं जाएगा। कहेंगे यह पता लगाने के लिए कि केंद्र जाने पर छात्रों ने क्या सीखा। शिक्षक को यह पता लगाना होगा कि केंद्र जाने से पहले छात्रों को कितना ज्ञान था। इसके लिए शिक्षक को एक पूर्व परीक्षण केंद्र जाने के पहले दिया गया परीक्षण देना होगा और केंद्र देखने के बाद उत्तर परीक्षण, केंद्र देखने के बाद का परीक्षण देना होगा। अब शिक्षक प्रायोगिक समूह और नियंत्रित समूह की उपलब्धि की तुलना कर सकता है। इसी प्रकार के प्रयोग अवधान, स्मृति आदि पर किए जा सकते हैं। प्रायोगिक विधि से में <coughs> यह लाभ है कि एक कारक को छोड़कर सभी कारकों पर नियंत्रित किया जा सकता है। जैसे उपयुक्त प्रयोग में आयु, बुद्धि और सामाजिक आर्थिक स्तर को नियंत्रित किया गया, यानी जहाँ तक संभव हो सका ये दोनों दलों में समान थे। प्रत्येक प्रयोग में केवल एक कारक में अंतर या परिवर्तन किया गया है। एक में यह कारक शिक्षण विधि थी और दूसरे में केंद्र का भ्रमण था। इस प्रकार यदि दोनों दलों की उपलब्धि में सार्थक अंतर आता है तो हम कह सकते हैं कि इसके पीछे वह कारक है जो दोनों दलों में भिन्न था। इस प्रकार प्रायोगिक विधि से अन्य विधियों की तुलना में अधिक सही परिणाम प्राप्त होते हैं, किंतु इसकी सीमाएँ हैं। इसे सभी परिस्थितियों में लागू नहीं किया जा सकता। इसका उपयोग तभी किया जा सकता है जब कुछ निश्चित कारकों को नियंत्रित किया जा सके। आत्म प्रतिवेदन। छात्रों के बारे में जानकारी उनसे सीधे प्राप्त की जा सकती है। बड़े बच्चे अपने बारे में लिखित जानकारी दे सकते हैं। इस प्रविधि में शिक्षक का अधिक समय नहीं लगेगा। बच्चों से कुछ प्रश्नों के उत्तर लिखवाकर जानकारी प्राप्त की जा सकती है या उनसे किसी रूप में स्वतंत्र लेखन प्राप्त किया जा सकता है। पहली विधि का उदाहरण है व्यक्तिगत जानकारी प्रपत्र, पर्सनल डाटा बैंक, और दूसरी विधि का उदाहरण है आत्मकथा। उनकी विवेचना नहीं की जा रही है। बच्चे सही और निसंकोच जानकारी तभी देंगे जब शिक्षक उनके साथ अच्छे संबंध स्थापित करेगा और उन्हें विश्वास होगा कि जानकारी का उपयोग उनके हित में होगा। फिर भी बच्चों को बताना चाहिए कि उन्हें इस बात की छूट है कि जो बातें वे नहीं बताना चाहते चाहें उसे न बताएँ, वही बताएँ जो बताना चाहते हैं। आत्म प्रतिवेदन में जो जानकारी प्राप्त होती है उसकी जांच अन्य स्रोतों से प्राप्त जानकारी में करनी चाहिए, क्योंकि एक अच्छी छवि प्रस्तुत करने के लिए कुछ बच्चे तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत कर सकते हैं। व्यक्तिगत जानकारी प्रपत्र। व्यक्तिगत जानकारी प्रपत्र ऐसा प्रपत्र है जिसमें व्यक्तिगत जानकारी संबंधी प्रश्न होते हैं। यह जानकारी बच्चे के परिवार से संबंधित हो सकती है, जैसे पिताजी का व्यवसाय, भाइयों और बहनों की संख्या, उसमें स्वयं का उम्र, स्थान, जैसे सबसे बड़ा बीच का या सबसे छोटा, अन्य व्यक्ति जो घर में रहते हैं इत्यादि। यह भी पूछा जा सकता है कि बच्चे की रुचियाँ क्या है, स्कूल में उसे किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। बड़े बच्चों के लिए भावी उद्देश्यों के बारे में जानना महत्वपूर्ण है। कौन से प्रश्न रखे जाएँ, यह प्रपत्र के उद्देश्य पर निर्भर करता है। प्रपत्र बहुत लंबा नहीं होना चाहिए। उनमें उसी जानकारी के बारे में पूछना चाहिए जिसका बाद में उपयोग किया जा सके। आत्मकथा विधि।
बच्चों में आत्मकथा लिखने को कहा जा सकता है। आत्मकथा संबंधी तथ्य बच्चे के जीवन, उसकी भावनाओं और अभिवृत्तियों के बारे में उपयोगी जानकारी प्रदान कर सकते हैं। बच्चों को कहा जा सकता है कि वे अपने और अपने जीवन के बारे में स्वतंत्र रूप से जैसा चाहें वे चाहें लिखें या उसके लिए उन्हें एक रूपरेखा भी दी जा सकती है। वाटर्स का सुझाव कि बच्चों का ध्यान दो प्रकार की सामग्री की ओर खींचना उपयोगी रहता है। एक तो वस्तुनिष्ठ सामग्री जो घर, स्कूल और समुदायों के अनुभवों पर आधारित हो, हो और दूसरी व्यक्तिनिष्ठ सामग्री जो उसकी संतुष्टियों, आकांक्षाओं, मूल्यों आदि से संबंधित हो। आत्मकथा के तथ्यों का चयन करने के लिए कौशल और सावधानी दोनों ही आवश्यक है। यह सामग्री केवल तथ्यात्मक जानकारी ही नहीं प्रस्तुत करती, बल्कि बच्चे की मानसिक स्थिति के बारे में भी संकेत देती है कि क्या वह खुश है, निराशावादी या आशावादी है, क्या उसमें दूसरों पर दोषारोपण की प्रवृत्ति है, क्या वह उत्तरदायित्व वहन कर सकता है, इत्यादि। किंतु हर आत्मकथा की सामग्री में यह जानकारी प्राप्त नहीं होती और एक दो वाक्यों के आधार पर निष्कर्षों पर पहुंचना ठीक नहीं होगा। जो तस्वीर आत्मकथा से उभरती है उसकी पुष्टि बच्चे के अवलोकन और अन्य स्रोतों से प्राप्त जानकारी के आधार पर करनी चाहिए। साक्षात्कार, इंटरव्यू। साक्षात्कार एक प्रत्यक्ष प्रक्रिया है जिसमें भेंटकर्ता समालाप्य व्यक्ति इंटरव्यू से किसी आशय से बातचीत करता है। साक्षात्कार से ऐसी जानकारी मिल सकती है जो अवलोकन, प्रयोग और अन्य विधियों से प्राप्त नहीं होती। साक्षात्कार के दौरान भेंटकर्ता जिस बच्चे से मिल रहा है उसकी अभिप्रेरणा, अभिवृत्तियों और रुचियों के बारे में पता लगाने का प्रयास करता है। साक्षात्कार एक बच्चे के साथ या बच्चों के समूह के साथ आयोजित किया जा सकता है। अधिकतर भेंट व्यक्तिगत व्यक्तिक स्तर पर होती है और उसमें उपयोगी सामग्री प्राप्त होती है। एक खुशमिजाज और सहृदय शिक्षक बच्चों से में लोकप्रिय होगा और उनका विश्वास प्राप्त कर सकेगा। वह बच्चों के साथ निकट का संबंध स्थापित कर सकेगा, जो सफल साक्षात्कार के लिए आवश्यक है। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य शर्तें जैसे एकांत, शोरगुल से दूर एक आरामदायक कमरा, बैठने की उचित व्यवस्था और अन्य सुविधाएं भेंट करने के लिए आवश्यक है। बच्चे को यह महसूस होना चाहिए कि वह अपनी बात कहने के लिए स्वतंत्र है। संवेगात्मक वातावरण और बाह्य परिवेश शांत होना चाहिए। बच्चे को यह विश्वास होना चाहिए कि जब वह अपनी बात कर रहा है तो बाहर के अन्य लोग न तो उसे देख रहे हैं, न उसकी बात सुन रहे हैं। उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए साक्षात्कार को नियोजित करना होता है। प्रियार्ज ने बच्चों के चिंतन का अध्ययन करने के लिए साक्षात्कार का प्रयोग किया है। उसके अध्ययन का निम्नलिखित उदाहरण यह दर्शाता है कि साक्षात्कार का प्रयोग बच्चों की सामान्य एवं नैतिक अवधारणाओं का पता लगाने के लिए किया जा सकता है। एक बच्चे के बारे में कहा जाता है कि एक बच्चा अन्य बच्चों को जिसके साथ वह खेलता है सदैव नुकसान पहुंचाता है। किसी को वह चांटा लगाता है और किसी को पत्थर मारता है। एक दूसरा बच्चा है जो कभी किसी को नहीं सताता। एक दिन खेलते हुए गलती से उससे एक बच्चे को चोट लग जाती है। इस घटना का संदर्भ देकर बच्चे से पूछा जाता है, क्या दोनों बच्चों ने समान रूप से नुकसान पहुंचाया, किसने अधिक हानि की? यह देखा गया कि छोटे बच्चे दूसरे लड़के को अधिक दोषी ठहराते हैं क्योंकि उसने दूसरे बच्चे को चोट पहुंचाई, यद्यपि वह अनजाने में पहुंचाई गई है। जब बच्चे बड़े होते हैं तब भी वे जानबूझकर किए गए कार्यों और अनजाने में किए गए कार्य में अंतर को समझ पाते हैं। पर यह याद रखना चाहिए कि किसी निष्कर्ष पर पहुँचने से पहले काफ़ी संख्या में बच्चों से साक्षात्कार करना होगा। कभी कभी शिक्षक द्वारा किसी विशेष प्रयोजन को लेकर अवलोकन के बाद बच्चे का साक्षात्कार किया जा सकता है। साक्षात्कार के बाद कुछ बिंदु स्पष्ट हो सकते हैं। उदाहरण के लिए शिक्षक यह जानना चाह सकता है कि अमुक परिस्थिति में बच्चे में विशेष प्रकार का व्यवहार क्यों किया था, बच्चे ने अशिष्ट और अशोभनीय व्यवहार क्यों किया। साक्षात्कार से कारण का पता लग सकता है और यह भी पता लग सकता है कि बच्चे को कौन सी बात परेशान कर रही है। खेल साक्षात्कार। दूसरों के प्रति बच्चे की भावनाएँ और अभिवृत्तियाँ जानने के लिए खेल साक्षात्कार उपयोगी है। इसका उपयोग छोटे बच्चों के अध्ययन में, विशेषकर जब वे गुड़ियों से खेल रहे हों, किया जा सकता है। शिक्षक देखता है कि बच्चा गुड़ियों से किस प्रकार का आचरण करवाता है, विशेषकर उन गुड्डे गुड़ियों के प्रति जो माता पिता, भाई बहन इत्यादि का प्रतिनिधित्व करते हैं। शिक्षक बच्चे से पूछ सकता है कि गुड्डे या गुड़ियों की क्या इच्छाएँ हैं, क्यों वह समझता है कि ये गुड्डे से संबंधित है। ऐस, उसे ऐसा नहीं लगता कि कोई उसकी आंतरिक इच्छाओं का पता लगाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि जो कुछ भी पूछा जा रहा है वह गुड्डे के बारे में है। इसलिए जिन व्यक्तियों का गुड्डे प्रतिनिधित्व कर रहे हैं उनके बारे में प्रश्नों का उत्तर वह निसंकोच एवं स्पष्ट देता है। इस प्रकार बच्चे का अपने माता पिता, भाई बहन, मित्रों एवं अन्य व्यक्तियों के संबंध तथा मनमुटाव आदि के बारे में पता चलता है। इस प्रकार शिक्षक को बच्चे के संपर्क में आने वाले लोगों के प्रति अंतर संबंधों, भावनाओं, अभिवृत्तियों आदि का पता चल सकता है। शिक्षक के लिए खेल साक्षात्कार एक प्रकार का निदानात्मक उपकरण है, विशेष रूप से जहाँ बच्चों के मनोभाव, संवेग और अभिवृत्तियों का संबंध है।
समा समाजमिति विधि समूह के निदान में यानी सदस्यों सदस्यों के परस्पर मनोभाव का पता लगाने में समाजी समाजमिति विधि उपयोगी है। इस विधि का उपयोग सरलता से कक्षा में किया जा सकता है। शिक्षक प्रत्येक बच्चे से उसकी पसंदगी पूछ सकता है और वह कक्षा में किस सहपाठी के पास बैठना पसंद करेगा या किसके साथ मिलकर कोई कार्य करना पसंद करेगा। प्रत्येक बच्चे से पहली और दूसरी पसंद पूछी जा सकती है। इससे शिक्षक पता लगा सकेगा कि कक्षा में कौन से बच्चे लोकप्रिय हैं, यानी अधिक बच्चों द्वारा चुने जाते हैं और कौन बच्चे ऐसे हैं जिन्हें किसी ने नहीं चुना। वह यह भी पता लगा सकता है कि क्या कक्षा में गुटबाजी है। शिक्षक को बच्चों की पसंदगी पर ध्यान देना चाहिए। जहाँ तक हो सके कक्षा में बैठने की व्यवस्था या सामूहिक कार्य का आयोजन बच्चों द्वारा दी दी गई पसंदगी के आधार पर करना चाहिए। यदि बच्चों के समूह उनकी इच्छाओं के आधार पर बनाए जाते हैं तो उनके कार्य में अधिक प्रगति होगी। बच्चों की अनुक्रियाओं का विश्लेषण यह बता सकता है कि उनकी अभिवृत्तियाँ का मूल्य क्या है। शिक्षक यह देख सकता है कि क्या एक ही जाति, समुदाय या सामाजिक आर्थिक स्तर के बच्चे एक दूसरे को चुनते हैं अथवा चुनाव समान रुचियों या किसी अन्य कारक पर आधारित है। शिक्षक यह भी पता लगा सकता है कि कौन से बच्चे लोकप्रिय या एकाकी हैं। क्या लोकप्रियता उच्च शैक्षिक उपलब्धि के साथ साथ चलती है या खेल में अच्छे होने के साथ, या क्या इसका आधार सामाजिक आर्थिक स्तर है। किंतु ऐसे निष्कर्ष निकालने में सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। जो निष्कर्ष प्राप्त होते हैं उसका मिलान साक्षात्कार आदि अन्य विधियों से प्राप्त सामग्री से करना चाहिए। उदाहरण के लिए हो सकता है कि शिक्षक को पता चले कि एक बच्चा जो लोकप्रिय है, खेल में और पढ़ाई में अच्छा है और उसमें इससे वह सोचने लगे कि ये ही बच्चे हैं की लोकप्रियता का आधार है। किंतु भेंट करने पर पता लगे कि अन्य बच्चे उसे उसके हंसमुख और अच्छे स्वभाव के कारण पसंद करते हैं। समाजमिति से बच्चों के समूहों के बारे में बहुत उपयोगी जानकारी प्राप्त होती है। इससे ऐसे क्षेत्रों का भी पता लगता है जिसमें आगे शोध की आवश्यकता है, जैसे उन कारकों का अध्ययन जिनसे बच्चे लोकप्रिय होते हैं या नापसंद किए जाते हैं। केस स्टडी केस स्टडी किसी इकाई के विविध पक्षों के गहन अध्ययन का प्रतिवेदन है। यह इकाई एक छात्र, स्कूल या एक विशेष समूह हो सकता है। केस स्टडी के लिए जानकारी अधिकतर एक काला विधि के बीच विभिन्न स्रोतों से एकत्रित की जाती है। जानकारी को मिलाकर समस्या का स्वरूप और अध्ययन के उद्देश्य को ध्यान में रखकर चयन किया जाता है। एक बच्चे की केस स्टडी के लिए उसके घर की पृष्ठभूमि, शैक्षिक उपलब्धि, स्वास्थ्य, हाजिरी, विभिन्न कार्यक्रमों में सहभागिता, उसके सबल और दुर्बल पक्ष, उसके सामाजिक संबंध और तालमेल, उसकी समस्याएँ, अभिलाषाएँ और योजनाओं आदि के बारे में जानकारी एकत्रित करनी होगी। शिक्षक को अधिक से अधिक स्रोतों से यथासंभव जानकारी करनी चाहिए। ये स्रोत हैं स्कूल के अभिलेख तथा बच्चे में उनके माता पिता और अन्य शिक्षकों के से साक्षात्कार व सजा समाजमिति और आत्मकथा से उपलब्ध सामग्री का भी प्रयोग कर सकता है। उसे काला अवधि कालावधि में बच्चे का नियमित अवलोकन करना चाहिए। विभिन्न स्रोतों से प्राप्त सामग्री का संश्लेषण करके बच्चे की समस्याओं के कारणों का अंतरिम चयन किया जा सकता है। एक बच्चे की केस स्टडी की विशेषता यह है कि एक व्यक्ति के रूप में बच्चे पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। इससे शिक्षक को बच्चे की पृष्ठभूमि, उपलब्धि, सुविधाओं और आगत कठिनाइयों के परिप्रेक्ष्य में देखने का अवसर मिलता है। इस प्रकार इस विधि से शिक्षक को बच्चे की भली भांति समझने में सहायता मिलती है। केस स्टडी की कमी यह है कि एक तो इसमें बहुत समय लगता है और दूसरा एक प्रकरण को आधार पर सामान्यीकरण करना संभव नहीं है। वास्तव में केस स्टडी विधि की एक देन यह है कि इसमें शिक्षा शास्त्रियों और मनोवैज्ञानिकों को महसूस हुआ कि विभिन्न बच्चों की सतही स्तर पर समान दिखने वाली समस्याएँ अलग अलग कारणों से उत्पन्न हो सकती है और इसलिए बच्चों के प्रति अलग अलग तरह से व्यवहार करना चाहिए। हालाँकि एक केस स्टडी से कोई सामान्यीकरण नहीं किया जा सकता, किंतु यदि कुछ अध्ययन किए जाएँ तो सीमित सामान्यीकरण संभव है। जैसे कुछ ऐसे बच्चों का अध्ययन किया जाए जो पढ़ाई में संतोषजनक प्रगति नहीं कर रहे, तो यह बात सामने आ सकती है कि अधिकांश कि अधिकांश ऐसे बच्चे उन घरों से आते हैं जहाँ पढ़ाई को महत्व नहीं दिया जाता और इन बच्चों को घर की ओर से कोई प्रोत्साहन नहीं मिलता। बच्चों के अध्ययन करने की अन्य विधियाँ हैं जिन्हें इस विवेचना में शामिल नहीं किया गया। इसमें इसमें से सबसे महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक परीक्षण, रुचि और व्यक्तित्व की तालिकाएँ, जिनके उपयोग के लिए विशेष प्रशिक्षण चाहिए। ऐसी आशा की जाती है कि प्रत्येक शिक्षक एक या दो उपयुक्त विधियों का प्रगाढ़ अध्ययन करेगा और बच्चों के अध्ययन में उनका प्रयोग करेगा। इससे वह अपनी देखरेख में बच्चों को अधिक अच्छी तरह समझ सकेगा और उनकी सहायता कर सकेगा। गुड लक दोस्तों, फिर मिलेंगे पढ़ाएँ तो ऐसे पढ़ाएँ के पार्ट टू में।